इसको समझने के लिए पहले इसकी वज़य जान लेते हैं और है जो मुझे समझाते, आइकूल बी रॉक बड़ मुझे लगता है मुझे आपसे शेयर करणा चाहिए इसलुआ अपसे शेयर कर रहा हूँ सबसे पहली मुखे बज़े क्या है जो मैंने आपको पिछली वीडियोस में डिसक्स की थी उसको दुबारा से आप सामने लख रहा हूँ और पहली बज़े है यूएस फेड से आने वाली न्यूस जहां पे इंटरेस्ट रेट को हाई करने की बात की जा रही है पैसे करम 2019 में जब कोविड आया था उसके अगर बात करने कोशी करें अगर आपको याद हो साइम पे जब बज़ा क्रैश कर गया था पूरी एकॉनमी लगड़ा था हिल जाएगी एकॉनमी तहस्नाइस हो जाएगी एकॉनमी को रिवाइब करने के लिए बैंक सामने आते हैं ह की ग्रोथ लाइन पे आने लग जाती है जिसकी वज़य से stock market सीधा सीधा impact होता है जब interest rates कम किये जाते हैं अब या कहां जा रहा है कि Fed शायल इंटरसेट को हाइक कर देगा, अगर वों इंटरसेट को हाइक कर देता है तो बजार में सेलिंग होनी लाजमी है, और ये बजार के ओपर एक negative impact डालेगी ही डालेगी, दोस्तों अगर चैनल पर नए है तो चैनल को subscribe कर लीजिए, बैल नोटिफिशन हो हिट रखिए, ताकि हम ऐसी information आपसे daily share कर सके, नमश्चा दोस्तों मैं हूँ वेपल कोशिक और आपका दोस्त, आपका host, आपका स्वागत करता हूँ हाँ आपकी के YouTube चैनल Stock Market Day पर, दोस्तों दूसरी मुक्य वज़ए क्या हो सकती, एक बात बजार में एक rumor की तरह फैली हुई है कि, शायद इस budget के अंदर में FIs के ओपर कुछ rules regulations strict कर दी जाएंगे, हो सकता है long term capital gain tax को 10% से बढ़ागे 15% कर दिया जाए, हमें नहीं मालूम है, government के लिए कोई भी budget बहुत या secret matter होता है, वो कभी भी ऐसे pre-budget leak नहीं हो सकता, it is highly highly confidential matter, बट फिर भी grey market की बात की जाए, अगर resources की बात की जाए, जो अभी reliable नहीं है, हम किसी भी resource के ओपर ऐसे reliability नहीं कर सकते हैं, बट फिर भी अगर बात की बात की जाए, कि बाजार में क्या हवा चल रहे है, क्या गुफ्तगू हो रही है, तो यह है कि F20 की ओपर थोड़ी सी सक्ति की जासती है, जिसकी वैसे कर देखा जाए, तो पिछले 2-3 महीने में, बजार में से F20 लगा था, अपना माल बेच रहे हैं, और 1000 करोर का माल वो बेच के निकल चुके हैं, जिहां net seller है, वो पिछले 2-3 महीने में, तो क्या F20 के ओपर एक गाज गिर सकती है, देखना होगा बहुत interesting होगा, तो वहाँ पर ऐसे टाइम पर, बजार में सेक्टर रोटेशन के लिए, एक सेक्टर से पैसा निकल के, दूसरे सेक्टर में जाने की कुशिश करता है, क्योंकि चोतरफा बिकवाली देखने को मिल रही है, तो बजट के ऊपर ही निगाहें कड़ी हुई है, तो देखना बहुत ही interesting होगा, कि क्या वाकई budget impact डालने वाला है, इन डालने वाला, तो बजार के value shares को को देखने कोशिश करें, तो इंडियन market का जो P है, अभी 36 के आसपास दिखाई दे रहा है, वहीं अगर US markets के P को compare किया जा तो वहाँ 19 के आसपास का P prevail कर रहा है, और emerging markets के अगर बात किया है, तो वहाँ पर 13 के P पर markets trade करी है, तो उस लिहाद से भी इंडि से निकल के हो सकता है, sector shifting नहीं, country shifting भी हो जाती है, कि FIs एक देश से निकल के दूसरे देश की economies में, दूसरे देश की companies में पैसा लगाने लग जाते हैं, क्योंकि हर किसी को अपने returns के ओपर investments सची चाहिए, और महंगी markets में corrections के पूरे-पूरे chances होते हैं, इसलिए कहा जाता है Corrections are always healthy for the market. अपनी चीजों को adjust करती हैं, और फिर जो बजार एक solid base बना के चलता है, वहाँ से बजार में अच्छी खासी returns आती हैं, तो guys, be ready for the corrections, always welcome the corrections, क्योंकि corrections are always an opportunity for you to enter at a better, better prices, जो prices आपको पहले नहीं मिलेते, वो corrections में prices बिलेंगे, इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसके पैसे से आप काम कर रहे हैं, उस वारा पैसा आपने एक ही भाव पे लगा दिया, तो guys, there are fair chances, कि आपको जब आपके सामने मौका होगा, पैसा नहीं होगा, इसलिए पैसा आपके लिए हमेशा रहना चाही, money management is the important discipline in stock market, so I hope after watching this video, आपकिसी भी crash और correction से डरेंगे नहीं, हर correction या crash को एक opportunity की तरह ही देखने ही कोशिश करेंगें इस वीडियो में इतना ही चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में इससे पहले अगर चैनल पे नए हैं अभी तक चैनल को सबस्राइब नहीं कहा है सबस्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिशन को हिट कीजिए ताकि हम रोज मिल सकें और ये मिलने का सिलसला आपका उसदारी रहे है